कंपनी ने इस नए सीरीज़ के नए ट्रैक्टर का पूरा फ्यूल सिस्टम ही बदल दिया है। अब इसमें आपको माइकोबॉस के इनलाइन पंप को हटाकर कंपनी यहाँ पर लगा दिया है फ्यूल इंजेक्टर, जो कि आपका ट्रैक्टर ज़रूरत के हिसाब से डीजल लेने वाला है, जिससे कि डीजल और समय दोनों बचने वाला है। यहाँ का डैशबोर्ड आप देख सकते हैं, कंपनी ने इसको भी पूरी तरह से बदल दिया है। अब इस ट्रैक्टर पर आपको रिसेट वाला डैशबोर्ड देखने को मिलने वाला है, जो कि इसमें देख सकते हैं कंपनी टू व्हीलर टाइप में इसमें डिज़ाइन दे कर दी है, जिसमें आपको बीच में डिजिटल देखने को मिलने वाला है। साथ में आप ट्रैक्टर का माइलेज चेक करना चाहते हैं तो इसमें आपको रिसेट बटन देखने को मिलने वाला है, जिससे कि आप ट्रैक्टर के मीटर को रिसेट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लोड के हिसाब से ट्रैक्टर के मोड भी चुन सकते हैं। अगर आप ट्रैक्टर हैवी मोड पर चला रहे हैं तो ये वाला मोड और नॉर्मल मोड के लिए ये वाला मोड, दोनों मोड आपको देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि अपने हिसाब से आप चुन सकते हैं। और इस ट्रैक्टर पर कंपनी दे रही है सस्पेंडेड टाइप के ब्रेक पैडल, जिसमें आपको क्लच पैडल और ऑयल वाले ब्रेक पैडल देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ब्रेक के पैडल कंपनी ने पूरी तरह से बदल दिए है और उसी के ऊपर आप देख सकते हैं कुछ लीवर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। साथ ही कंपनी यहाँ पर दे रही है लाइट के कंट्रोल, जिसमें आपको कुछ इस तरह के देखने को मिलने वाले हैं। इसमें अगर बात की जाए क्लच की, तो कंपनी इसमें दे रहा है डबल क्लच, जिसमें आप देख सकते हैं ऑप्शनल में डबल क्लच भी ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको सस्पेंडर पैडल का यूज़ किया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने दिया है शटल शिफ्ट गियर बॉक्स, जिससे कि अगर आपका ट्रैक्टर जिस गियर पर आगे चल रहा है उसी गियर पर आप ट्रैक्टर को पीछे भी कर सकते हैं। इसमें आपको जो गियर बॉक्स मिलने वाला है पार्टियल सिंक्रोमेश गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये रेस देखने को मिल जाती है, जिससे कि ट्रैक्टर की आप रेस कम ज़्यादा कर सकते हैं। हैंड रेस आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। दोस्तों कंपनी इसमें दे रहा है हीट गार्ड और इस ट्रैक्टर पर आपको एडवांस फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। वीडियो पर आगे हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रहा है साइड गियर, जिसमें आपको वन टू थ्री फोर वाला लीवर यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रहा है हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए दो लीवर, जिससे कि आप हाइड्रोलिक को अपने हिसाब से ऑपरेट कर सकते हैं। दोस्तों और कुछ एडवांस फीचर्स की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रहा है लो हाई का गियर। साथ में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको तीन एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। इस ट्रैक्टर पर जो आपको पीटीओ मिलने वाली है कंपनी दे रही है आई पीटीओ, साथ में आपको क्वाड्रा पीटीओ देखने को मिलने वाला है, जो कि इस ट्रैक्टर की पीटीओ को और भी ज़्यादा खास बना देता है। दोस्तों इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया गया है टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव के अंदर। ऑप्शनल में आप जो चाहें ले सकते हैं, जिसका हम रिव्यू कर रहे हैं। इस ट्रैक्टर को कंपनी ने लॉन्च किया है फोर व्हील ड्राइव के अंदर, लेकिन अगर आप चाहें तो बजट के हिसाब से टू व्हील ड्राइव ट्रैक्टर भी ले सकते हैं, ऑप्शनल में मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं प्लेटफॉर्म पूरी तरह से बदल दिया गया है। साथ में आपको यहाँ पर देख सकते हैं हाइड्रोलिक लॉक कुछ इस तरह का देखने को मिलने वाला है, जिससे कि हाइड्रोलिक की सेंसिंग को आप कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो सीट मिलने वाली है डिलक्स टाइप की एडजस्टेबल सीट का यूज़ किया गया है। दोस्तों इस ट्रैक्टर पर जो आपको टॉप स्पीड मिल जाती है, कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर जो टॉप स्पीड दिया है इसमें आपको इकतीस के एम की आगे वाली स्पीड, साथ में आपको सत्रह के एम की बैक स्पीड यानी कि पीछे की स्पीड मिलने वाली है।
देख सकते हैं व्यू कुछ इस तरह का मिल जाता है, जिसमें आपको अच्छा खासा स्पेस कंपनी ने प्रोवाइड कराया है और इसमें आपको फुल्ली साइड गियर। बात कर लेते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन की, जो कि इसको और भी ज़्यादा खास बनाने वाला है। तो इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया गया है तीन सिलेंडर साठ एच का के अंदर, जिसमें आपको इंजन की बाईस रेटेड आरपीएम मिलने वाले हैं। साथ ही कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर देख सकते हैं इंजन कुछ इस तरह का प्रोवाइड कराया है। दोस्तों यहाँ पर अगर बात की जाए पंप की, डबल टेंडम पंप का यूज़ किया गया है। साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं हाइड्रोलिक फिल्टर आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। हाइड्रोलिक का पाइप जो आपको मिलने वाला है, कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा मोटा बना कर दिया है, जिससे कि हाइड्रोलिक की ऑयल की सप्लाई अच्छे तरीके से हो पाए। और यहाँ पर देख सकते हैं फोर व्हील ड्राइव का जो फ्रंट शाफ्ट मिलने वाला है कुछ इस तरह का मिल जाता है, जो कि कंपनी ने इसे साइड से लगा कर दिया है। इसमें आपको कवर भी देखने को मिलने वाला है, जो कि इसे कवर से ढाका गया है और देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मजबूती के साथ में बनाया गया है। बिवल इसमें आपको बिवल इन पीलियन टाइप में फ्रंट एक्सल देखने को मिलने वाला है, जो कि काफ़ी ज़्यादा हेवी ड्यूटी बना कर दिया गया है। तो देख सकते हैं इसमें आपको कुछ इस तरह का फ्रंट एक्सल देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर बात की जाए इस ट्रैक्टर की फ्रंट वेट की, तो फ्रंट वेट के मामले में काफ़ी ज़्यादा वेट इस ट्रैक्टर पर दिया गया है, जिससे कि आप ट्रैक्टर को ट्रॉली वगैरह पर बहुत ही आसानी से यूज़ कर पाएँ। और इस ट्रैक्टर पर आपको 420 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलने वाला है। सामने से लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम के साथ में बनाया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं बीच में आपको Massey Ferguson का लोगो भी देखने को मिलने वाला है। दोस्तों देख सकते हैं ट्रैक्टर का पूरा लुक कुछ इस तरह का देखने को मिलने वाला है, जो कि सामने आपको काफ़ी बेहतरीन जाली का यूज़ किया गया है। बात कर लेते हैं टायर की, तो इस ट्रैक्टर पर जो आपको टायर दिया गया है एम आर एफ का कंपनी फिटेड टायर देखने को मिल जाता है, जो कि इसमें देख सकते हैं नौ पाँच चौबीस का फ्रंट टायर, यानी कि देखा जाए तो फोर व्हील ड्राइव के अंदर सबसे बड़ा टायर का यूज़ किया गया है। बात कर लेते हैं इसके रियर टायर की, तो इसमें अगर बात की जाए टायर की, तो इसमें आपको एम आर एफ का टायर दिया गया है, जो कि सोलह नौ अट्ठाईस का टायर देखने को मिलने वाला है। यानी कि इसमें आपको चारों tyre M R F company के दिए गए हैं और इसमें आपको दोनों तरफ रिमो पर एक्स्ट्रा वेट दिया गया है, जिससे कि आपका ट्रैक्टर अच्छा परफॉर्मेंस दे पाए। तो इसमें आपको पैंतीस पैंतीस के जी के दोनों रिमों पर एक्स्ट्रा वेट देखने को मिल जाता है। ट्रैक्टर की पूरी लंबाई की अगर बात की जाए तो इस ट्रैक्टर पर जो आपको लंबाई मिलने वाली है, सबसे पहले बात कर लेते हैं वजन की। तो ट्रैक्टर पर आपको जो वजन मिलने वाला है 2430 किलोग्राम का मिल जाता है, जो कि देख सकते हैं ट्रैक्टर को काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम बनाया गया है, जिससे कि ट्रैक्टर का वजन काफ़ी ज़्यादा दिया गया है। दोस्तों इसमें आपको जो व्हील बेस मिलने वाला है 1980 एम एम का मिल जाता है। साथ में इसमें आपको जो ट्रैक्टर पर ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाला है, इसमें आपको 420 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं Massey Ferguson स्मार्ट की ब्रांडिंग मिल जाती है और इस ट्रैक्टर पर देख सकते हैं पंचानवे तिरसठ की ब्रांडिंग देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों ये है मैसी का मैसी पंचानवे तिरसठ, जिसे कंपनी लॉन्च कर रही है पूरा पूरा साठ एच पी कैटेगरी के अंदर। और इस वीडियो को हम शूट कर रहे थे ओम साई ट्रैक्टर्स सिहोरा, ब्रांच जबलपुर एमपी मध्य प्रदेश, जो कि देख सकते हैं टैफे का शोरूम है। अगर किसी किसान भाई लोकल से वीडियो देख रहे हैं तो सबसे बेस्ट प्राइस के साथ में इन डीलर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर ऊपर दिया हुआ है साइड में तो आप वीडियो रोककर साइड में नंबर निकाल सकते हैं। तो ट्रैक्टर का पूरा लुक आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह का दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम ट्रैक्टर को बनाया गया है। दोस्तों, इसमें आपको जो कंपनी ने स्टीयरिंग प्रोवाइड कराई है तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इस ट्रैक्टर पर जो आपको फ्रंट एक्सल मिलने वाला है, कैटेगरी हिसाब से काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम दिया गया है। साथ में स्टीयरिंग की अगर बात की जाए तो इसमें आपको मिलने वाला है dual acting hydraulic power steering, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार मोटा पाइप में बनाया गया है, जिससे कि लीकेजेस होने का चांस ना के बराबर होने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर दिए है टर्बोचार्ज इंजन, जो कि देख सकते हैं टर्बोचार्ज यहाँ पर लगाया गया है, जो कि इसमें आपको टर्बोचार्ज इंजन दिया गया है। लगभग इसमें आपको पैंसठ नंबर का आसपास टर्बो देखने को मिलने वाला है। चलिए बात कर लेते हैं पीछे के व्यू की। तो पीछे के व्यू की अगर बात की जाए तो इस ट्रैक्टर पर आपको जो पिछला भी मिलने वाला है, काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम बनाया गया है। तो चलते हैं पीछे और बात कर लेते हैं लिफ्टिंग कैपेसिटी की, पीटीओ एचपी की, पीटीओ टाइप की। तो पिछला हिस्सा देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जो कि कंपनी ने काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम बना कर दिया है। इसमें भी आपको थ्री पॉइंट लिंकेज, साथ में आपको ईपीए टाइप का रियर एक्सल मिलने वाला है। लिफ्टिंग कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो इस ट्रैक्टर पर आपको 2050 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है। साथ में इसमें आपको I P T O, quadra P T O के साथ में तिरपन एच पी की दमदार पीटीओ देखने को मिलने वाली है। तो देख सकते हैं साइड से लुक कुछ इस तरह का दिया गया है। एक्सल में इसमें आपको जो फेंडर मिलने वाले हैं, फेंडर इसमें आपको एक सिंगल पॉइंट मिल जाता है इसको एडजस्ट करने के लिए, जो कि देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है। और इसमें आपको ब्रेक की हाउसिंग एक्सल पर ही देखने को मिलने वाली है। दोस्तों, इसमें देख सकते हैं थ्री पॉइंट लिंकेज दिए गए हैं टॉपलिंग को फंसाने के लिए, जिससे कि आपका ट्रैक्टर बेहतर सेंसिंग के साथ में वर्क कर पाए। और इसमें आपको ट्रॉली वगैरह यूज़ करने के लिए डबल डबल कंट्रोल वाल्व देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि आप tripping trolley, reversible plough, laser leveller बहुत ही आसानी से चला सकते हैं। इसमें आपको कंपनी फिटेड कपलर देखने को मिलने वाले हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसमें आपको सिंगल पॉइंट दिया गया है, जिससे कि आप फेंडर को एडजस्ट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। इस ट्रैक्टर का प्राइस आपको जानना है कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको इसका प्राइस कमेंट पर बता दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। अगर किसी किसान भाई को ट्रैक्टर का और दूसरा रिव्यू देखना चाहते हैं कमेंट कर सकते हैं, पूरी कोशिश करेंगे आपके कमेंट का वीडियो अपलोड करने की।